Hi friends, welcome back to my channel online society. Guys, आज की इस video में हम बात करेंगे कि आप UP scholarship का 12th class का फॉर्म renewal kaise कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने इलेवेंथ क्लास में अपना scholarship का फॉर्म किया था तो आपको 12th class में न्यू फॉर्म करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप उसे ही renewal कर सकते हैं। तो UP scholarship 12th class का form online apply करने के लिए आपको सबसे पहले ये website ओपन कर लेनी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ आपको स्टूडेंट पर क्लिक करना है और यहाँ आपको renewal लॉगिन पर क्लिक करके इंटरमीडिएट स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपकी लॉगिन विंडो ओपन हो जाएगी। इसमें आपको जो इलेवेंथ क्लास में रजिस्ट्रेशन आपको मिला था वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आपको दर्ज कर देना है। नीचे जन्मतिथि को दर्ज कर देना है। जो आपने फर्स्ट ईयर में यानी इलेवेंथ क्लास में जो पासवर्ड बनाया था फ्रेश फॉर्म भरते समय, वही पासवर्ड आपको यहाँ पर दर्ज कर देना है। नीचे कैप्चा को फिल करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। अगर आपको अपना पासवर्ड नहीं पता तो नीचे यहाँ पर आपको फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पर आप अपनी पर्सनल डिटेल्स भर के पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हैं। फॉर्म लॉगिन होने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर आपको दिखाई देगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको आधार प्रमाणीकरण करना है, तो आधार प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डालें, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डाल देना है। आप, आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर ऑलरेडी आ जाएगी। यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर दर्ज करना है, दोबारा से अपने आधार नंबर को रीटाइप कर देना है। नीचे कैप्चा को फिल करके वेरीफाई आधार पर क्लिक कर देना है। अभी यहाँ पर आपके आधार की डिटेल्स अगर मैच होती है, नाम और डेट ऑफ बर्थ और जेंडर, तो आपका डेमोग्राफिक अपडेट जो है सक्सेसफुल हो जाएगा। डेमोग्राफिक अपडेट सक्सेसफुल होने के तुरंत बाद ही आपको अपना ओटीपी ऑथेंटिकेट भी करना है। तो, तो click here to Aadhaar OTP authentication पर क्लिक करेंगे। नीचे यहाँ रीसेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। आपके आधार में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेज दी जाएगी। आधार में रजिस्टर मोबाइल नंबर के लास्ट फोर डिजिट यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर ओटीपी को दर्ज करेंगे और verify Aadhaar by mobile OTP पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपका जो आधार सत्यापन है सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर का सत्यापन मांगा जाएगा, तो मोबाइल नंबर सत्यापन हेतु इस पर क्लिक करेंगे। अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर दर्ज कर देना है। नीचे कैप्चा को फिल करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। जो मोबाइल नंबर अभी आपने दर्ज किया उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर दर्ज करेंगे और कैप्चा को फिल करके प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे यहाँ पर आपका मोबाइल भी सक्सेसफुली वेरीफाइड हो जाएगा। अब यहाँ पर आधार और मोबाइल वेरीफाई करने के बाद अब आप अपने आवेदन का संशोधन कर सकते हैं। तो इसमें आपको ज़्यादा कुछ संशोधन नहीं करना है, कुछ मेन मेन चीज़ों को आपको यहाँ पर संशोधन करना है, वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने हाई स्कूल के प्राप्तांक और पूर्णांक दर्ज कर देना है। उसके बाद पाठ्यक्रम का नाम यहाँ पर जिसमें अध्ययनरत हैं वो यहाँ पर आपको ट्वेल्थ बाई डिफ़ॉल्ट ही होगा, अदरवाइज यहाँ पर आपको ट्वेल्थ सेलेक्ट कर लेना है। पाठ्यक्रम के वर्तमान सत्र में प्रवेश की तिथि को यहाँ पर चेंज करना है, इस साल की यहाँ प्रवेश तिथि डाल देंगे। अगर आपने लास्ट ईयर बोर्ड का पंजीयन क्रमांक नहीं भरा था तो फिफ्थ नंबर में यहाँ पर बोर्ड का पंजीयन क्रमांक भरेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको बैंक आपकी ऑलरेडी सिलेक्ट होगी, आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट और ब्रांच सेलेक्ट करनी है। तो डिस्ट्रिक्ट के बाद यहाँ पर आप ब्रांच सेलेक्ट करेंगे।
एफएससी कोड आपका ऑटोमेटिक फैच हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर दोबारा से टाइप कर देना है। यहाँ पर आपकी अनुमोदित नॉन रिफंडेबल शुल्क जो आपको कॉलेज से पता कर लेना है, नहीं पता तो यहाँ पर कुछ भी भर देंगे या पुराना ही रहने देंगे, चेक प्रिंट में कॉलेज से पता करके करेक्शन कर लेंगे। नॉन रिफंडेबल शुल्क को फिल कर देना है। उसके बाद नीचे आपको अनुसरण भत्ता पर क्लिक करना है और यहाँ पर लास्ट ईयर जितनी भी आपकी स्कॉलरशिप आई थी इलेवेंथ क्लास में वो यहाँ पर आपको भर देना है। स्कॉलरशिप नहीं पता तो आप लास्ट ईयर का स्टेटस चेक कर लीजिए स्कॉलरशिप की वेबसाइट पर जाकर, वहाँ पर आपको जितनी भी स्कॉलरशिप आई थी वो शो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर गत वर्ष की कक्षा में आप इलेवेंथ भर देंगे। परीक्षा फल में आपको पास भर देना है और पूर्णांक और प्राप्तांक में आप यहाँ पर इलेवेंथ क्लास के नंबर्स फिल कर देंगे, पूर्णांक में पूरे नंबर और प्राप्तांक में जितने भी नंबर प्राप्त किए हैं। प्रतिशत आपका ऑटोमेटिक कैलकुलेट हो, होकर आ जाएगा। शिक्षण संस्थान के नाम में आप इलेवेंथ क्लास यानी जहाँ से ट्वेल्थ क्लास कर रहे हैं उसी कॉलेज का नाम भर देंगे। उसके बाद नीचे कैप्चा को फिल करेंगे और नीचे सबमिट पर क्लिक करेंगे। अभी आपका जो आवेदन फॉर्म है सक्सेसफुली संशोधित हो चुका है। अब यहाँ आपको होम पर क्लिक करना है। अब आप यहाँ पर अपने फॉर्म का जांच प्रिंट निकाल सकते हैं। तो जांच हेतु आवेदन प्रिंट करें, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपका पूरा प्रिंट ओपन होकर आ जाएगा। इसे आपको प्रिंट कर लेना है। एक बार सारी डिटेल्स को खुद से ध्यान से चेक कर लें। कुछ जैसे आपका बोर्ड का पंजीयन क्रमांक, अनुमोदित नॉन रिफंडेबल शुल्क, ये जो सारी चीज़ें हैं ये आपको अपने कॉलेज में चेक करा लेनी है। जब यहाँ पर आपकी सारी डिटेल्स चेक हो जाती है उसके बाद दोबारा से आपको सेम तरीके से ही लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको नवीनीकरण आवेदन को संशोधित करें, इस पर अगर आपको कुछ चेंज करना है तो इस पर क्लिक करके दोबारा से आप संशोधन कर सकते हैं, जैसा जैसा हमने अभी किया तो वैसे ही संशोधन करके सबमिट कर देंगे। जब आपकी सारी डिटेल्स ठीक हो जाती है तो यहाँ पर आपको जांच के उपरांत आवेदन पत्र को सबमिट करें, तो यहाँ पर आपको इसे सबमिट कर देना है। ध्यान रखें, आप जब आपकी जानकारी पूरी तरीके से ठीक हो, सारी जानकारी जब चेक कर लें उसके बाद ही यहाँ पर संशोधन करें, क्योंकि एक बार फाइनल सबमिट करने के बाद किसी भी तरीके का संशोधन संभव नहीं है। तो सारे डिटेल्स ठीक होती है तो नीचे यहाँ पर आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको तीन वर्किंग डेज का वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आप संस्था हेतु आवेदन प्रिंट कर सकते हैं दोबारा से लॉगिन करके। और ये जो फॉर्म है आपको अपने कॉलेज में जमा कर देना है सारे डॉक्यूमेंट्स लगाकर इसमें। तो ये थी पूरी प्रोसेस। आप इस तरीके से ट्वेल्थ क्लास का UP scholarship का फॉर्म renewal कर सकते हैं। I hope आपको video में बताई पूरी जानकारी अच्छे से समझ में आ गई होगी। कुछ भी समझ में नहीं आया हो या फिर UP scholarship से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहता है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। इस video में फिलहाल इतना ही। अगर आपको video pasand आई हो तो video को लाइक करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। हम मिलते हैं आपको ऐसी किसी video में, तब तक के लिए बाय बाय।